नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। देश के सामने साढ़े तीन सौ साल से एक यक्ष प्रश्न खड़ा है, काशी की ज्ञानवापी मंदिर है या मस्जिद? ये भगवान शिव का स्थान है या एक हजार साल पहले बनी कोई मस्जिद? जवाब के लिए लोअर कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक दलीलों का भयंकर दौर चल रहा है। सुनवाई के दौरान हिंदू पक्ष कुछ तस्वीरें लेकर हाईकोर्ट के जज के सामने खड़ा हो गया। इन तस्वीरों में जो दिख रहा है और इन तस्वीरों से जो मैसेज निकलकर सामने आ रहा है, उसके बाद ये सवाल उठ रहा है कि क्या ज्ञानवापी सचमुच एक मंदिर था? आज मैं आपके सामने बीस तस्वीरों के जरिए ज्ञानवापी का वो गुमशुदा सच दिखाने जा रही हूं, जिसे दुनिया के सामने लाने से मुस्लिम पक्ष रोक रहा है। आज तस्वीरें खुद गवाही देंगी, हर एक तस्वीर की क्या कहानी है ये बताने के लिए आज स्टूडियो में हमारे साथ खुद वो शख्स मौजूद हैं जिनकी चर्चा आजकल देश भर में हर कोने में हो रही है, जो इस केस में हिंदू पक्ष के वकील हैं विष्णु शंकर जैन। वो खुद स्टूडियो में मौजूद है। बहुत स्वागत है विष्णु जी आपका स्टूडियो में। इससे पहले कि आज एक एक तस्वीर, एक एक गवाही जब ये तस्वीर खुद दे, आप इस केस को अभी तक लगातार लड़ रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में आपने देखा, आपने इलाहाबाद हाई कोर्ट में देखा। एक तस्वीर जो इस वक्त मैं दर्शकों के सामने रख रही हूं, ये तस्वीर मुझे तो कम से कम विष्णु जी बहुत हैरान कर रही है। कोई सोच नहीं सकता कि एक मस्जिद के अंदर कोई खंडित मूर्ति हो, वो धर्म विष्णु जी जो मूर्ति पूजा के ही खिलाफ है।
ये जो मूर्ति है,
ये मूर्ति क्या कहती, क्या ये मूर्ति है भी? पहले आप ये जरा तस्वीरों को देख के बताएं।
नहीं, डेफिनेटली डेफिनेटली ये मूर्ति है और uh, मुझे ऐसा लगता है कि वराह अवतार की ये मूर्ति है, ईश्वर की, भगवान की। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि ये जो मूर्ति हमें मिली है व्यास जी के तहखाने में मिली है, जो ठीक आज जो नया टेम्पल कॉम्प्लेक्स है जहाँ पे नंदी इस समय विराजमान है, ठीक उसके सामने व्यास जी का तहखाना है, जहाँ पे व्यास परिवार के लोग नवंबर 1993 तक पूजा करते चले आ रहे थे और बैरिकेडिंग लगा के उनको बाहर निकाल दिया गया प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के उल्लंघन में।
हम्म।
ये उस तहखाने की तस्वीर है, उस तहखाने में ये मूर्ति मिली है। तो ये मस्जिद के जस्ट नीचे है, ग्राउंड फ्लोर पे।
अच्छा, मैं एक बार थोड़ा सा मैं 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 इसकी लोकेशन विष्णु जी बता चुके हैं, लेकिन बहुत गौर से जरा आप देखिएगा, जब मैं ये कहती हूँ कि ये मूर्ति ही दिखाई देती है, खंडित मूर्ति, तो उसके पीछे वजह क्या है? पाँव जैसे लग रहे हैं ना, ये पाँव जैसी आकृति लग रही है और एक दूसरा पाँव इस तरफ।
पाँव जैसा, पाँव है, हाँ, जो फेस का जी हाँ, पाँव जैसा ये आकृति है।
आप आप आराम से आके बताएं, पूरी तस्वीर बताएं जी।
ये जो फेस है ये काफ़ी क्लियर है, जिसमें लग रहा है कि हाँ, मतलब जो हमारे देवी देवता थे उनका ये प्रतिमा लग रही है।
हम्म।
खंडित है, नो डाउट खंडित है। और साथ ही साथ इधर भी आकृति लग रही है मूर्ति की, और मूर्ति का बाकी जो हिस्सा है वो टूटा हुआ है, वो खंडित है। तो उस पर हाँ, ये ऊपर टूट गया है और ये इनग्रेव्ड था जिसको पत्थर को तोड़ के हटा दिया गया है।
ये ऊपर का जो हिस्सा है वहां से पत्थर ऐसा लग रहा है कि टूट गया है। हाँ।
और वहाँ व्यास जी का जो तहखाना है उसमें ऐसी बहुत सारी दीवारें हैं जो मतलब जिसमें समझ में आ रहा है कि वहां से तोड़ के नीचे फेंकी गई है मूर्ति।
अब आप ये समझिए कि जैसा कि मैंने शुरुआत में बोला कि क्या किसी भी मस्जिद में या मस्जिद परिसर में मूर्ति होती है? मूर्ति का क्या कोई काम है किसी भी मस्जिद परिसर में? आपके मन में इस तस्वीर को देखकर क्या ये सवाल नहीं उठेगा? और जो मुस्लिम पक्ष है वो इन तस्वीरों पर फिर क्या कहेगा? वो देखिए, वो तो कोर्ट की बात है, लेकिन एक और तस्वीर अब मैं आपके सामने रख रही हूँ। ये तस्वीर, ये भी ज्ञानवापी के अंदर की तस्वीर है, ये तस्वीर नंबर टू है, ये भी एक खंडित मूर्ति नजर आ रही है। और इस मूर्ति का अगर मैं एक ये ये एंगल दिखाती हूँ दर्शकों को, तो विष्णु जी इस तस्वीर को देखकर ऐसा लग रहा है, आ, मतलब ये मेरा आकलन है, गलत हूं तो आप बताइएगा, जो गणेश जी का मूषक होता है या या कोई जानवर होता है, कुछ ऐसे ही तो इसकी आकृति होती है।
एग्जैक्टली. हाँ, वैसी ही आकृति की मूर्ति है।
हम्म
एग्जैक्टली किसी के लिए बता पाना कि किस ईश्वर की, किस भगवान की, किस सवारी की मूर्ति है, खंडित होने के बाद मुश्किल है, पर जो अनुमान लगाया जा सकता है, अनुमानित बात है कि जो मुझे देख के लगता है कि ये मूषक के रूप में ये पूरी मूर्ति है और ये वहाँ पे विराजमान थी और जिसकी आज ये खंडित अवस्था में है।
हम्म
और ये भी हमें व्यास परिवार के तहखाने में मिली है, जहाँ पे पूजा चलती चली आ रही थी और वो वहाँ का दरवाज़ा टूट चुका है, ये वहाँ खंडित अवस्था में पड़ी हुई थी।
तो आ, आ, इसके पास जी, हम्म
और ये इसलिए पड़ी रही, ये नहीं पड़ी रहती, ये इसलिए पड़ी रही कि बैरिकेडिंग के बाद किसी को ये अलाउड नहीं है कि वहाँ पे कोई सामान ले जा सके या वहाँ से कोई सामान निकाल ले। वो पूरी प्रीमाइसेस इस समय सीआरपीएफ के कंट्रोल में इसलिए पड़ी रही, नहीं तो ये भी नहीं रहती। ये जो खंडन हुआ है, ये जो खंडित हुई है,
अच्छा, मतलब आप ये कह रहे हैं कि बहुत सारी चीजें यहाँ से गायब की गई हैं और बहुत सारी चीजें क्योंकि सील्ड थी इसलिए रह गई।
रह गई, सील्ड थी इसलिए रह गई।
हम्म आ, ये तस्वीर हमने आपके सामने रखी। आइए एक और तस्वीर आपके सामने ऐसी रखते हैं जिसके बाद फिर आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि क्या वाकई में मस्जिद में ये भी हो सकता है, क्योंकि भाई मुस्लिम धर्म तो कहता है, इस्लाम धर्म ये कहता है कि हम मूर्ति पूजा के खिलाफ है, तो किसी भी मूर्ति का कम से कम किसी मंदिर परिसर में तो कोई काम नहीं है। तो पहली तस्वीर हमने आपके सामने रखी जो ये बता रही थी कि वो एक खंडित मूर्ति है, दूसरी लग रही थी कि किसी सवारी की आकृति है। अब ये जो अवशेष दिखाई दे रहे हैं ये भी मंदिर के अवशेष हैं, लेकिन ये अवशेष, ये कलाकृति क्या है और इन अवशेषों को देखकर ऐसा लगता है कि जैसे जो हमारे मंदिरों की कलाकृतियां होती थी ये उस तरीके से तैयार की गई हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात कह रही हैं आप। और ये जो खंबे हैं, ये खंबों के ब्रैकेट्स जैसे लग रहे हैं। आज अगर आप वेस्टर्न वॉल भी देखेंगे तो वेस्टर्न वॉल में जिस तरह से हमारी हिंदू कलाकृति होती थी, जिसमें आ, हाथी के स्वरूप में पूरी कलाकृति बनी रहती थी, खंबे बने रहते, तो ये उसके ब्रैकेट्स हैं जो टूटे हुए ब्रैकेट्स वहाँ पे परिसर के अंदर मिले हैं और ये किसी भी तरह से कोई इस्लामिक आर्किटेक्चर नहीं है।
हम्म अच्छा, आप इसे इस्लामिक आर्किटेक्चर नहीं क्यों कह रहे हैं, ये जरा दर्शकों को समझाएं।
उसका उसका कारण यह है कि ये जो पूरे पत्थर इस्तेमाल हुए हैं ये रेड सैंडस्टोन के हैं और ज़्यादातर जो इस्लामिक आर्किटेक्चर होता है और वहाँ पे जो पेंटिंग की गई है वो इसके ओरिजिनल कैरेक्टर को छुपाने के लिए की गई है। इतनी भारी मात्रा में ऐसे पत्थरों पे, क्योंकि ऐसे पत्थर वहाँ पे और मौजूद हैं, तो भारी मात्रा में इन पत्थरों पे इस तरह से पेंटिंग की गई है जिनको आज यूज़ किया जा रहा है, जिससे इनका ओरिजिनल कैरेक्टर छुप सके, छुप सके। और इसी की डेटिंग की मांग कर रहे हैं कि ये जो सारी चीज़ें मिली हैं ये पता तो चले कितनी पुरानी है, क्योंकि मैं थोड़ा हाँ तो इसका जरूरत नहीं है, तो इसका अंश लेके इसका अंश लेके 10 ग्राम सैंपल लेके पता चल जाएगा कि ये पत्थर कितने पुराने हैं, क्योंकि आखिरी जो इतिहास कहता है, जो सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने जजमेंट में लिखा है कि 1580 में लास्ट बार इस मंदिर को नारायण पंडित नारायण भट्ट ने बनवाया था।
अच्छा, ये तो ये तो टूटा हुआ है, इसमें तो आपको तोड़ने की भी जरूरत नहीं है, कोई एक्सकेवेशन भी नहीं है।
तो आज ये सवाल है कि भाई इसकी डेटिंग क्यों नहीं हो सकती। और मैं एक बात और कह, मतलब बहुत ही विनम्रता से कहना चाहता हूं कि जो मुस्लिम पक्ष का केस है वो ये है कि इसको औरंगजेब ने बनवाया है 1669 में, और हमारा केस है कि उससे पहले का बना हुआ है। तो पूरा जो आज पूरी जो पूरा क्वेश्चन है वो ये है कि कौन प्रायर इन एग्जिस्टेंस है।
बिल्कुल,
हमें ये शो करना है कि पहले से हमारा मंदिर था, उन्हें ये शो करना है कि औरंगजेब के टाइम था, इसीलिए एसआई की जरूरत है।
और इसीलिए कार्बन डेटिंग की जरूरत है। और कार्बन डेटिंग तभी हो सकती है जब कोर्ट अलाउ करता है, और ये तीन अगस्त को तय हो जाएगा क्योंकि कोर्ट का फैसला, इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला तीन अगस्त को आएगा।
जी
लेकिन आज चूंकि हम एक एक तस्वीर दिखा रहे हैं और ये तस्वीर आपने आज से पहले IndiaTV से पहले और कहीं नहीं देखी होगी, क्योंकि एक एक तस्वीर ये वो तस्वीर है जो खुद इस ज्ञानवापी परिसर में ही सामने आई है और ज्ञानवापी परिसर के कौन-कौन सी जगह पर सामने आई है वो विष्णु शंकर जैन हमें बता रहे हैं। एक और तस्वीर, अच्छा इस तस्वीर को देखकर भी ऐसा लग रहा है कि जब किसी भी मंदिर में हम जाते हैं जहां पर भगवान की प्रतिमा रहती है तो उसे चारों तरफ से घेरा जाता है, और जब चारों तरफ से घेरा जाता है तो उसके चार कोने होते हैं।
जी।
उन जब चार कोनों को हम देखते हैं तो इसी तरीके का कुछ स्ट्रक्चर दिखाई देता है।
जी।
क्या आपके नजरिए में ये है क्या?
और और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे मूर्तियां बनी हुई हैं जिसको डिफेस किया हुआ है, इस जगह तोड़ा गया है, इसको खंडित किया गया है।
तोड़ा गया है।
मूर्तियां आज आपको यहाँ पे नहीं दिख रही होंगी। इसके अंदर जो, हाँ, इसके अंदर, हाँ, इसके अंदर जो कलाकृति है उस कलाकृति को भी तोड़ा गया है।
अच्छा, ये समतल नहीं है, पिक्चर में भी कुछ क्लियर समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन ये समतल नहीं है इतना तो पता चल रहा है। हम्म
और ये हिंदू मंदिर के, हिंदू अस्तित्व के, हिंदू आस्था के जैसे आर्किटेक्चर होता था उस तरह के खंबे हैं, उस तरह के खंबे हैं जिनको तोड़ा गया है, जिससे समझ में आता है कि ये कोई इस्लामिक आर्किटेक्चर नहीं हो सकता है।
आ, आपने इन इन तस्वीरों को सामने से देखा है?
जी बिल्कुल, मैं तो वहाँ एडवोकेट कमीशन की सर्वे की कार्रवाई में था और ये
तो नहीं, मैं इसलिए दर्शकों की जानकारी के लिए ये समझ में आए, विष्णु जी ने खुद इन तस्वीरों को सामने से देखा है और अगर ये ये कह रहे हैं कि समतल नहीं है, आप इस तस्वीर में देखकर अंदाजा लगा सकते हैं, खुदा हुआ है, ये भी इस तस्वीर को देखकर समझ में आ रहा है। लेकिन आप इतने दावे के साथ कैसे कह सकते हैं कि यहाँ पे आ, कोई भगवान की ही आकृति होगी?
देखिए, ऐसी बहुत सारी तस्वीरें हैं वहाँ पे जिससे समझ में आता है कि जो खंबे हैं उसमें हिंदू देवी देवताओं के चिन्ह थे, जो देवियां अलग-अलग, आज आप राम मंदिर का निर्माण देख रही हैं तो वहाँ पे जो खंभों के ऊपर कलाकृति की जाती थी वो एक हिंदू आर्किटेक्चर का प्रमाण है।
जी।
और इसीलिए जब उसको तोड़ा गया उस कलाकृति को तो आज भी उसका जो एक अंश है, उसका जो रूप है, वो स्व-, वो स्वरूप समझ में आ रहा है, जिससे समझ में आता है कि इस देवी देवता की जो मूर्ति आज इस पिलर में इंस्क्राइब थी उसको तोड़ के उस पिलर को आज इस्तेमाल किया जा रहा है।
हम्म। चलिए एक और तस्वीर अब आपके सामने रखती हूँ। अगली तस्वीर क्या कहती है? आपके मन में ये तस्वीर फिर एक नया सवाल खड़ा करेगी। अब ये ये भी किसी मंदिर का ही अवशेष दिखाई देता है। ये जो कार्विंग की गई है, ये क्या आ, किसी पिलर की तस्वीर मैं समझूं?
जी, ये पिलर की ही तस्वीर है, ये पिलर की ही तस्वीर है।
पिलर है? हाँ।
और ये सारी चीज़ें जो दो तहखाने हैं वहाँ पे, एक व्यास परिवार का तहखाना है और दूसरा तहखाना है जो अंजुमन इंतजामिया के कंट्रोल में, जिसकी चाबी उनके पास है। तो ये जो तस्वीर है ये पहले ही जैसे आप उनके तथाकथित मस्जिद के अंदर घुसती हैं बैरिकेडिंग के अंदर, तो उसके लेफ्ट साइड में जो तहखाना है ये वहाँ की तस्वीर है और ये वहाँ पे हमें मिली थी। और इससे हमारा यही पर्पज़ है कि ये सारा जो आर्किटेक्चर है, ये जो सारी पूरी, अ, मतलब कलाकृति है, ये बहुत पुरानी है, औरंगजेब से पहले की है और ये किसी भी तरह से इस्लामिक आर्किटेक्चर का पार्ट नहीं हो सकता है। जितनी चीज़ें वो उपयोग कर पाए उसका उपयोग कर दिया, जिसकी उपयोग नहीं कर पाए उसको तोड़ के खंडित अवस्था में वहीं मस्जिद परिसर में रख दी।
हम्म। देखिए, हम हमारा आज का इस पूरे कार्यक्रम का मकसद ये है कि जो तस्वीरें हैं वो आपके सामने आनी चाहिए, जो आर्किटेक्चर है जो अब तक आपने नहीं देखा वो आपके सामने आना चाहिए। और ये वो तस्वीरें हैं जो कोर्ट के अंदर पेश की गई तस्वीरें हैं, जो वहां पर एएसआई की टीम सर्वे करने के लिए गई थी, ये वो तस्वीरें हैं। इसलिए ये सच आपके सामने आना बहुत जरूरी है। हिंदू पक्ष का एक दावा यह भी है कि मंदिर के शंकुकार मंडप के ऊपर मस्जिद का गुंबद बना दिया गया। मंदिर का आप जानते हैं शिखर होता है और गुंबद मस्जिद का होता है, ऐसा गोलाकार होता है। अब इस दावे से जुड़ी हुई एक तस्वीर भी सामने आई है। ये तस्वीर आप देखें और इस तस्वीर की कहानी क्या है विष्णु जी हमें बताएंगे। आइए वो तस्वीर सीधा आपके सामने मैं रखती हूं। अब ये टीम है जो यहां पर जांच के लिए पहुंची थी। एक ये हम शिखर देख रहे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे कोई मंडप है, ऐसा लगता है, और उसके ऊपर फिर एक और ये आकृति बनाई गई।
जी,
इसकी आवश्यकता क्या थी? अगर मान लीजिए ये मस्जिद परिसर है तो इतना ही गुंबद काफी था। अगर हम इसे इस तरीके से देखें, फिर एक और गुंबद की आवश्यकता क्या थी?
ये बहुत, ये बहुत बड़ी क्लिंचिंग फोटो है। और ये जो, ये जो जगह हमने डिस्कवर की जब उस कमीशन की कार्रवाई में गए थे, तो वेस्टर्न वॉल से एक दरवाज़ा दिखता है, उससे सीढ़ियां जा रही हैं जो ऊपर गुंबद तक जाती हैं। तो जब वहां हम गए तो गुंबद के अंदर एक खिड़की बनी हुई थी, जब उसके अंदर गए तो ये शिखर मिला और हमने अपनी एप्लीकेशन में स्पष्ट रूप से लिखा है कि ये हिंदू मंदिर का शिखर है, और इसकी जांच की जाए। मैं बहुत ग्रेटफुल हूं, थैंकफुल हूं आपको कि आपने ये फोटो दिखाई, क्योंकि ये फोटो ये साबित करती है कि एक हिंदू मंदिर का शिखर है और इसके ऊपर एक गुंबद जैसी आकृति बनाई हुई है। और अगर आप नीचे से देखेंगी, जो आप किसी भी मस्जिद में नहीं पाएंगे, नीचे से अगर आप देखेंगी तो आपको मस्जिद का डोम दिख ही नहीं रहा है, क्योंकि वो इस हिंदू मंदिर का शिखर से कवर्ड है। आपको नीचे से मस्जिद का डोम नहीं दिखेगा क्योंकि डोम के नीचे डोम है। डोम के नीचे
मतलब आप ये कह रहे हैं कि जब आप यहाँ खड़े होते हैं तो आपको ये डोम दिखाई देता है।
नहीं नहीं, जब आप मस्जिद के नीचे जाएंगे, मस्जिद के इंटरनल हॉल में जाएंगे इस तथाकथित मस्जिद के, तो वहां से आपको उनका डोम नहीं दिखेगा।
हाँ, जबकि ये तो दिखता है और दिखना चाहिए।
हाँ, बाहर से हाँ, दिखना चाहिए, दिखना चाहिए, तो यहाँ पे नहीं दिखता है क्योंकि नीचे शिखर है। और मैं यही बात हमेशा बार बार चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूं कि ये कोई फ्रेश, मैं दोबारा इस बात को रिपीट कर रहा हूं बहुत अथॉरिटी से, और जब कभी इसकी जांच होगी तो देखिएगा आगे बात निकल के आएगी। मुझे पूरी उम्मीद है कि यहां पे कोई फ्रेश कंस्ट्रक्शन नहीं किया गया, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कंस्ट्रक्शन था उसी को मस्जिद का रूप देने की कोशिश की गई है। इस तरह का आर्किटेक्चर कि एक गुंबद के नीचे दूसरा हिंदू मंदिर का शिखर हो, ये आपको कहीं नहीं मिलेगा। और इसी की जांच की मांग की जा रही है कि इसकी जांच की जाए कि ये कितना पुराना है और जो गुंबद बना है वो कितना पुराना है, उससे पता चल जाएगा कि कौन पहले बना हुआ है। ये सिंपल सी लॉजिकल बात है।
मैं मैं थोड़ा सा और इसे चाहती हूँ कि आप एक्सप्लेन करें। ये इसके आसपास, इस शिखर के आसपास, ये तो ऐसा लग रहा मंडप है।
जी।
हम सवाल इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि अब तो ये कोर्ट को तय करना है और सर्वे होगा तब तय होगा, वो अब मुस्लिम पक्ष कितने रोड़े अटकाता है वो आगे की बात है, लेकिन इसके आसपास के परिसर में और क्या चीजें आपने देखी?
जी देखिए, इस पूरे गुंबद, इस पूरे इस गुंबद के अंदर हम गए।
हम्म
मैंने जैसा कि आपको बताया कि जब आप वेस्टर्न वॉल से जाती हैं तो वहां पे खिड़की है, उस खिड़की से आप एंटर करती हैं तो सीढ़ियां हैं, सीढ़ियों से आप जाती हैं तो गुंबद मिलते हैं।
हम्म हम्म
इन गुंबद में जाने के लिए सीढ़ियां बनी हुई, खांचे बने हुए हैं। तो जब हम उसके अंदर गए तो उसके चारों तरफ खाली एरिया था और ये बहुत भारी जो हिंदू मंदिर का शिखर होता है ये उसका एक परिसर लग रहा था जिसके ऊपर ये गुंबद बनाया हुआ है। तो इसकी भी एडवोकेट कमिश्नर महोदय ने इसकी फोटोग्राफी की थी और ये उस समय की तस्वीरें हैं जब कमीशन की कार्रवाई चौदह, पंद्रह और सोलह मई 2022 को खींची गई थी।
और इसलिए मैंने जब ये तस्वीर दिखाई ना विष्णु जी, मैंने ये सवाल दर्शकों के सामने रख दिया कि अगर आप मस्जिद का गुंबद तैयार कर रहे हैं तो एक गुंबद के नीचे और गुंबद की आपको आवश्यकता क्या है? तो तो फिर एक ही गुंबद काफी है।
जी।
तो यानी क्या कुछ छिपाने की कोशिश हुई है? अब यही तो जांच की बात है।
और इसका जो मटेरियल है, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस हिंदू मंदिर का जो शिखर है उसका जो मटेरियल है और जो गुंबद बना हुआ है उसका मटेरियल अलग है, दोनों सेम मटेरियल नहीं है, अलग अलग है।
जी, इन दोनों के मटेरियल भी अलग है,
ये ये भी जांच का विषय है, पर यह हमारा दावा है प्राइमा फेसाई। आप सामने देख सकती हैं ये रेड स्टोन से बना हुआ, हाँ रेड स्टोन से बना हुआ है और ये ऊपर एक डिफरेंट मटेरियल से बना हुआ है।
कार्बन डेटिंग करा लें, फिर से वही बात है। हम्म,
और वही हम कह रहे हैं कि एक हिंदू मंदिर के प्रांगण को एक मस्जिद का रूप देने की कोशिश की गई है जो कि कभी भी पॉसिबल नहीं है। हिंदू शास्त्रिक नियम का भी उल्लंघन है और इस्लामिक लॉ का भी उल्लंघन है।
ढका गया। चलिए एक और तस्वीर अब आपके सामने।
अब मैं फिर एक प्रश्न आपके सामने रख रही हूं, दर्शकों के सामने। इस तस्वीर को आप देखते हैं तो क्या आपको कोई मस्जिद की मीनार याद आती है, या आपको ऐसा लगता है कि कोई मस्जिद के अंदर की कलाकृति या किसी खंबे पर उकेरी गई आकृति ऐसी हो सकती है?
ये सीधी करनी होगी।
ये ये जो है ना अपसाइड डाउन तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं, ये तस्वीर अपसाइड डाउन तस्वीर है, लेकिन इन्हें देख,
हाँ, पर इसमें घंटियां, इसमें आपको घंटियां नजर आ रही हैं।
ये ये जो आकार है, ठीक है, ये ये आकार घंटियों की,
हाँ, ये पूरे घंटियां बनी हुई हैं, देवी देवताओं को रखने के लिए आले बने हुए हैं।
ये ये जो हम ऊपर देख रहे हैं खांचे, ये आले हैं।
जी जी जी, ये सब आले बने हुए हैं देवी देवताओं को रखने के, जहाँ पे अलग-अलग देवी देवताओं की प्रतिमाएं होती थी, जिसको जी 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 जी, ये किसी भी, ये किसी भी आपको इस्लामिक स्ट्रक्चर में नहीं मिलेगा।
मैं आला एक बार समझा देती हूँ। ये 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 जो आप देख रहे हैं ये पोर्शन, ये पूरा आले का है।
ऐसे खंबे मैं दावे के साथ कह रहा हूं, किसी भी फ्रेश कंस्ट्रक्टेड मॉस्क में नहीं मिलेंगे।
हम्म। इस इस तस्वीर को भी आप बताएं, ये ये भी तस्वीर
ये ये भी हिंदू दे, ये भी हिंदू कलाकृति से भरी हुई तस्वीरें, और मैंने अपनी एप्लीकेशन में बात लिखी है। I am so grateful to you. इसमें जिस तरह से पेंटिंग की गई है, भारी मात्रा में आप देख रही हैं व्हाइट कलर की पेंटिंग की गई है, वो इसलिए, हाँ कहीं कहीं उखड़ भी गई है, इसलिए कि इसका जो ओरिजिनल मटेरियल है जो उसमें यूज किया गया उसको छुपाया जा सके।
कहीं कहीं से उखड़ भी गई है, कहीं कहीं से उखड़ भी गई है।
और एक बात और बताना चाहता हूं, ये जो पत्थर है और जो मस्जिद के अंदर सेंट्रल डोम के जितनी पूरे पत्थर है और जो वेस्टर्न वॉल का पत्थर है, वो सेम पत्थर है, वो सेम पत्थर है। वो जो मंदिर का ओरिजिनल प्रांगण हुआ करते थे, जो मंदिर का ओरिजिनल पत्थर हुआ करते थे, और इसीलिए मंदिर का ओरिजिनल कैरेक्टर छुपाया जा सके, इसलिए इसमें भारी मात्रा में पेंटिंग की गई है। आज इन खंभों के ऊपर ही, इस हिंदू मंदिर के खंभे के ऊपर ही ये तथाकथित मस्जिद खड़ी हुई है।
एक और तस्वीर, आप कितना भी लीपा पोती कर लें, सच लीपा पोती के नीचे छिपता नहीं है। बहरहाल हम फिर से एक और तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं। अगर मैं गलत नहीं हूं तो क्या मुझे कहीं कहीं कमल की आकृति दिखाई दे रही है?
कमल की आकृति है जी, बिल्कुल सही कह रही हैं आप, पुष्प की आकृति है जी।
ये भी एक पुष्प की आकृति मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, ऊपर भी एक पुष्प की आकृति है, यहाँ कमल की आकृति दिखाई दे रही है।
और इसमें एक बात और नोटिस करने वाली है, इसको भी पेंट किया गया है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, शायद मैं उतना ना एक्सप्लेन कर पाऊं या मेरी बात लोग कोशिश करें समझने की। ये पहले इसका जो कैरेक्टर था ये रेड सैंडस्टोन का कैरेक्टर था, अभी जो आपने रेड पत्थर दिखाए, रेड सैंडस्टोन का कैरेक्टर मिटाने के लिए इसको व्हाइट से खूब भारी मात्रा में पेंटिंग की गई है,
कितनी, अच्छा कितनी लेयर, एक अंदाजन कितनी लेयर लगाई गई होंगे?
बहुत लेयर की गई है। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं, वो हमेशा प्रशासन से टाइम लेते रहते थे कि हम वहां पे रिपेयर वर्क करना चाहते हैं, तो रिपेयर वर्क के नाम पे भारी मात्रा में पेंटिंग की गई है और उन उन जगह पेंटिंग की गई है कि जिससे हिंदू मंदिर के जो खंभे हैं उसको छुपाया जा सके।
हम्म,
ये उनमें से एक है।
अब आप ये देखिए, अभी तक की जो तस्वीरें, केवल दस तस्वीरें मैंने आपके सामने रखी। खंडित मूर्ति आपको दिखाई दी, एक मूर्ति ऐसी दिखाई दी जैसे वो किसी मूषक की तस्वीर हो, मूर्ति हो, खंडित हो गई। वहां के खंभे, उसकी कलाकृति, डोम यानी शिखर और उसके ऊपर का गुंबद हमने आपके सामने रखा।
भगवान बुद्ध ने कहा था कि तीन चीजें कभी छुपाई नहीं जा सकती, सूर्य, चंद्रमा और सच। और वही सच आज इन तस्वीरों के जरिए हम आपके सामने रख रहे हैं। इसमें एक एक तस्वीर खुद अपनी कहानी गवाही दे रही है। gyanvapi क्या मस्जिद है या gyanvapi masjid से पहले एक मंदिर था और जिसे तोड़कर वहां पर मस्जिद बनाई गई, ये तमाम चीजें हम आपके सामने रख रहे हैं। ये आपकी आंखों को खोल देगी, ये वाकई में आपको हैरान करेगी। जरा रोकिए इस तस्वीर को, इस तस्वीर को जरा रोकिए। ये आ, कौन सी वॉल है विष्णु जी? इधर इधर ही आप बताइए कौन सी वॉल है।
ये देखिए जी, ये देखिए, ये इस तथाकथित मस्जिद की वो वाली वॉल है जहाँ से हम लोग एंट्री करते हैं।
हम्म
जब कोई आदमी गेट नंबर चार से एंट्री करता है और लेफ्ट टर्न लेता है तो थोड़ा सा आगे बढ़ेगा तो उसको राइट साइड में इस बैरिकेडिंग, ये जो बैरिकेडिंग दिख रही है, इसको काट के गेट बनाए हुए है जिससे आप इस तथाकथित मस्जिद के अंदर जाते हैं। तो जैसे ही आप अंदर जाते हैं तो सामने आपको ये दीवार दिखती है इस तरह की, ये और जो ऊपर आप थोड़ा सा देख पा रही हैं जो जंगला लगा हुआ है, यही वजू टैंक है जहां से वजू टैंक शुरू होता है।
ये जो जंगला लगा हुआ है, हाँ
और यहाँ पे भी एक कुआं है।
रोक दीजिए, रोक दीजिए जरा इस तस्वीर को भी रोक दीजिए। आप अगर मंदिर गए हो तो आपने देखा होगा दिया रखने के लिए ऐसे छोटे छोटे आले रहते हैं।
जी,
ये कहां पर मिला? ये ये तो मुझे आला ही नजर आ रहा है, कम से कम मुझे तो आला नजर आ रहा है।
ये भी ये ये जो मिला है, ये मैं वही बता रहा हूँ कि जैसे ही आप मस्जिद के अंदर एंटर करते हैं तो वहाँ पे एक तहखाना है।
हम्म
उस तहखाने की चाबी इस समय अंजुमन इंतजामिया के पास है। उस तहखाने में जो खंबे हैं ये उसकी तस्वीर है जहाँ पे देव, यहाँ पे संस्कृत के श्लोक लिखे हुए हैं और इतनी भारी मात्रा में पेंटिंग की गई है कि उसका जो ओरिजिनल कैरेक्टर है उसको छुपाया जा सके।
कुछ लिखा हुआ भी लग रहा है, ऐसा ऐसा कुछ है।
मैं अगर शायद अपनी बात एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ कि ये जो पूरा पिलर है ये इनिशियली रेड सैंडस्टोन का पिलर था जिसको बहुत भारी मात्रा में पेंटिंग करके व्हाइट कलर के पेंट से, और ये संस्कृत के श्लोक लिखे हुए हैं जो हमें उस उस उनके कब्जे में जो तहखाना है उसमें मिले और देवी देवताओं को रख और हाँ, पढ़ पाना मुश्किल हो पा रहा, हाँ, और देवी देवताओं को रखने के जो आले होते हैं वैसे ही वहां पे कलाकृति बनी हुई है।
ये देखिए, देखिए पढ़ पाना मुश्किल हो रहा है, पढ़ पाना बहुत मुश्किल हो रहा है विष्णु जी, लेकिन इसे देख के तो पक्का यही लग रहा है कि
अंदर से मूर्ति हटा दी गई है और बाकी सारी चीजें, और इस खंबे के ऊपर ही ये तथाकथित मस्जिद खड़ी हुई है।
हाँ।
जितने खंबे आप दिखा रही हैं इन खंबों के ऊपर ही ये तथाकथित मस्जिद खड़ी हुई है।
हम्म अच्छा सुनिए Vishnu ji, हम्म हम्म
point in issue again फिर से बोलना चाहता हूं, कोई फ्रेश कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ, ऑलरेडी एग्जिस्टिंग हिंदू मंदिर के ऊपर आपने म...
जरा इसी तस्वीर पर होल्ड करिएगा पीसीआर, जरा इस पर होल्ड करिएगा। जब आप उर्दू देखते हैं तो उर्दू की लिखावट बिल्कुल अलग होती है, लेकिन मैं क्यों कह रही हूं कि ये संस्कृत लिखावट हो सकती है, आप ये देख रहे हैं जिस तरीके से यहाँ पे ना कहीं आपको दिखाई देगा, कहीं यह दिखाई देगा, मतलब एक एक जो अंदाजा मैं लगा पा रही हूँ।
जी। जी बिल्कुल सही, हाँ
ऊपर ये जैसे आपको दिखाई दे रहा है ये कुछ म जैसा दिखाई देगा, इसके बगल में भी आप देखेंगे तो इसे देखकर एक अंदाजा, ऊपर देखिए ऐसा लगता है कुछ प जैसा अक्षर है।
हाँ
कहने का मतलब ये देवनागरी लिपि जैसा लग रहा है, ये उर्दू जैसा तो कम से कम मुझे नजर नहीं आता।
जी बिल्कुल।
वाकई में अगर ये मुगलिया दौर का कंस्ट्रक्शन था तो उन्होंने hindi में या संस्कृत में तो कम से कम लिखावट नहीं करवाई होगी।
बिल्कुल एग्जैक्टली, और ये काफ़ी पुराना है, मैं यही बताना चाह रहा हूँ, काफ़ी पुराना है ये पूरा ये।
हम्म
और हम जाके शौक हो गए थे जब हम पहले तहखाने में गए थे कमीशन की कार्रवाई के दौरान और ये चीज़ मिली थी, तो इसकी फोटोग्राफी तो की गई और इसको देख के हम लोग शौक हो गए थे, क्योंकि ये चीख चीख के कह रहा है कि एक हिंदू मंदिर का भग्नावशेष है जिसको आज आप पिलर कह रहे हैं कि हमने औरंगजेब ने बनवाया, और इसी की जांच होना जरूरी है।
हम्म जी
एएसआई जब जाएगा, जब कभी कोर्ट इसका ऑर्डर करेगी, और मुझे पूरी उम्मीद है कि कोर्ट हमारी बात को मानेगी क्योंकि हमारी बात लीगली और फैक्चुअली करेक्ट है। अगर नहीं होगा तो हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। पर मैं यहाँ पे जो पॉइंट इन इशू है प्रिंसिपल, उसकी बात कर रहा हूँ। प्रिंसिपल ये है कि ये जो खंबा है ये कोई इस्लामिक आर्किटेक्चर नहीं है, ये औरंगजेब के समय नहीं बना हुआ था, ये उससे पहले का कंस्ट्रक्शन है। और इसी चीज को एसरटेन करने के लिए ऑनरेबल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वाराणसी ने एएसआई को आदेश दिया है।
हम्म ठीक, एक और तस्वीर अब आपके सामने रखते हैं। एक और तस्वीर आप ये देखें, वही जो आला मैंने आपको करीब से दिखाया था विष्णु जी, इधर देखिए, ये ऐसा लग रहा है उसी पिलर के एक हिस्से में नीचे भी दिखाई दे रहा है, ऊपर भी दिखाई दे रहा है।
जी, ये भी देवी देवताओं को रखने के आले हैं, ऊपर घंटियां बनी हुई, बहुत ही क्लियर समझ में आ रहा है कि कितनी, हाँ घंटियां दिखाई दे रही हैं देवी देवताओं को रखने के।
यहाँ हाँ, ये तो एकदम क्लियर है, ये घंटियां दिखाई दे रही हैं। मस्जिद में घंटियां होती हैं क्या?
मुझे तो नहीं, मैंने तो ऐसी कोई मस्जिद नहीं देखी जिसमें घंटियां होती हैं और देवी देवताओं को रखने के आले हैं, और साथ ही साथ फिर से उसमें भारी मात्रा में पेंटिंग की गई है।
हम्म ये ये मैं एक बार फिर से दिखा देती हूँ। ये जो आकृति आप देख रहे हैं ना, छोटी छोटी घंटियां, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, मतलब अगर हम इसे चारों तरफ से कहें तो तो घंटियां ही दिखाई दे रही हैं, इससे अलग ये कुछ और हो ही नहीं सकता है।
जी जी,
क्लोज इमेज भी करके हमने दर्शकों को दिखा दी। अब घंटियों की आवश्यकता या घंटियों के भग्नावशेष जैसे आप कह रहे हैं मस्जिदों में तो नहीं होते, लेकिन अगर ये वहां के तहखानों में मिल, तहखाने में मिला ये भी
ये तहखाने में मिला है, ये वही पहला तहखाना है जिसमें ये नहीं, ये इजाज जी, इजाज जी के कंट्रोल में है, उन्होंने उनके पास इनकी चाबी है इस तहखाने की, मुस्लिम पक्ष के पास।
व्यास जी वाला मुस्लिम पक्ष के पास जो।
मस्जिद में घुसते ही राइट साइड में ये तहखाना है और ये उसी का अंदर, ये उसी के अंदर का मिला हुआ खंबा है।
एक और तस्वीर अब आपके सामने, ग्यारहवीं तस्वीर। gyanvapi के अंदर से आई तस्वीरों में दीवारों और खंभों पर कलाकृतियां दिखाई दे रही हैं और दावा यह किया जा रहा है कि कलाकृतियां नागर शैली में बनी हुई हैं और ऐसा प्राचीन मंदिरों में होता था। आ, इस अब देखिए, मैं कोई ना आर्कियोलॉजिस्ट हूं, ना मुझे इस तरीके की इंग्रेव्ड आर्ट की कोई जानकारी है, लेकिन आप तो लगातार लोगों से संपर्क में हैं, उनका क्या कहना है, जानकार क्या कहते हैं?
जी जी, देखिए ये जो जानकारी कहते हैं कि ये ब्रह्म कमल है, ब्रह्म चक्र है, और इस तरह की जो कलाकृति है, इस तरह का जो आर्किटेक्चर है वो हिंदू मंदिर में मिलता है, और इस तरह का आर्किटेक्चर आपको कभी भी किसी मस्जिद के अंदर, किसी इस्लामिक आर्किटेक्चर में नहीं मिल सकता है। इसीलिए ये बात की जा रही है कि इसकी भी जांच की जाए। और ये भी इस तथाकथित मस्जिद के फर्स्ट फ्लोर पे इस तरह का आर्किटेक्चर मिला है। जो उसके पिलर्स हैं ये उसके ऊपर मिला हुआ, ये उसके ऊपर इन
जी। जब हम ब्रह्म कमल की बात करते हैं ना तो मैं थोड़ा सा इसे समझाती हूँ, क्योंकि ब्रह्म कमल मैं समझती हूँ। ब्रह्म कमल वो जिस कमल पर ब्रह्मा जी विराजमान होते हैं तो उसकी आकृति कैसे होती है? एक पेटल होगा, फिर उसके बाद दूसरा होगा, फिर तीसरा होगा। ठीक उसी तरीके से आप देखिए, इसका सेंटर, इसका कोर, उसके बाद फिर ये दूसरा सर्कल आप देख रहे हैं, उसके बाद एक और सर्कल आप देख रहे हैं और फिर ये चौथा सर्कल आप देख रहे हैं। और जब अगर ये किसी मंदिर के ऊपरी हिस्से में जब तैयार किया जाता है तो ठीक वैसे ही तैयार होता है। सेंटर पीस में आपका एक कमल का हिस्सा आएगा, जो बीच का पेटल होता है, उसके बाद फिर धीरे धीरे करके ये पूरा पेटल खुलता चला जाता है। ये कुछ वैसी ही तस्वीर नजर आएगी। आप इनफैक्ट आप मॉडर्न एरा में भी आप देख लेंगे, जितने भी मंदिर तैयार किए जाते हैं, ब्रह्म कमल सबसे कॉमन, विष्णु जी मतलब मेरे मेरी नजर में बताता है, सबसे कॉमन आर्किटेक्चर है।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। अभी राम मंदिर का भी जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसमें भी आपको ऐसा कंस्ट्रक्शन मिलेगा। अगर आप इस समय बैजनाथ धाम चले जाए तो वहां पे भी मैंने तस्वीरें खींची, वहां पे भी आपको सेम आर्किटेक्चर मिलेगा।
हम्म बिल्कुल। एक और तस्वीर, ये ऐसे ही लग रहा है कि एक तरफ ये ब्रह्म कमल है और ये दूसरी तरफ, आप अगर मुझे समझा सके, ये तस्वीर थोड़ी सी आ, हल्की आ रही है, थोड़ी सी ब्लर है, लेकिन वहां पर ऐसी और क्या चीजें थी जो ये हैरान करती है कि नहीं ये तो नागर शैली में बना हुआ मंदिर है, मुगलिया कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकता।
जी जी, ब्लड है। हम्म। देखिए, क्योंकि ये जो आप अभी पिलर दिखा रही हैं, ये हाँ, ये जो ब्रह्म कमल है और ये इस तथाकथित मस्जिद के फर्स्ट फ्लोर पे है।
एक तरफ तो ये ब्रह्म कमल दिख रहा है।
फर्स्ट फ्लोर पे जो इस पिलर्स लगे हुए हैं, जो गुम्बद को और सारे स्ट्रक्चर को सपोर्ट कर रहे हैं आगे की तरफ, ये उसके अंदर इन, इन जिसे कहेंगे एनग्रेव्ड किया हुआ आर्किटेक्चर है। और इसी की हम जांच की बात करें कि इसकी जांच की जाए, इसकी भी तस्वीरें और सारी वीडियो।
हम्म एक और तस्वीर, ये तस्वीर नंबर तेरह।
जी
आप जब देखते हैं कि किसी भी वॉल का कंस्ट्रक्शन होता है तो उसकी उसकी ब्यूटिफिकेशन के लिए क्या किया जाता है, बॉर्डर्स तैयार किए जाते हैं। साड़ियों में भी तो बॉर्डर होता है, ठीक वैसे दीवारों पर भी बॉर्डर होता है।
जी
आप देख रहे हैं ये बॉर्डर किस तरीके का बॉर्डर है, इसकी कलाकृति भी नागर शैली की ही कलाकृति नजर आती है, मंदिर की ही आर्किटेक्चर नजर आता है।
एग्जैक्ट,
आ, आपका व्यू पॉइंट क्या है विष्णु जी?
बिल्कुल सही कह रही हैं आप कि ये नागर शैली से बना हुआ आर्किटेक्चर है और ये जो पूरी कलाकृति है ये इस तथाकथित मस्जिद के वेस्टर्न वॉल तक जा रही है और वेस्टर्न वॉल के बाहर जो माँ श्रृंगार गौरी की हम लोग प्लिंथ पे चौखट पे पूजा कर रहे हैं, वहाँ तक ऐसा ही आर्किटेक्चर है, जहाँ पे पान के पत्ते अलग अलग तरह से जो बॉर्डर्स और जिस तरह से ब्यूटिफिकेशन, या तो कमल होगा, हाँ काफ़ी हद तक उसको मिटाया भी गया है उस पर।
हम्म या तो कमल होगा या पान का पत्ता होगा। हाँ
आज भी उसका जो ओरिजिनल कैरेक्टर है वो ये बोल रहा है, ये बता रहा है कि एक हिंदू आर्किटेक्चर है।
अच्छा, इसी बात से मुझे ध्यान आया, आप जब बार बार कहते हैं ना कई सारे लेयर्स ऑफ पेंटिंग की गई और अंदर से जो है ना रेड स्टोन निकल कर आ रहा है, आपको इसमें दिखाई दे रहा है इस तस्वीर में?
जी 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 जी।
आ, आप तमाम दर्शक जो इस वक्त IndiaTV देख रहे हैं, आ, आप सिर्फ विष्णु शंकर जैन जो कह रहे हैं वो मत सुने, या जो मीनाक्षी बोल रही है आप वो मत सुने, लेकिन आप क्या ये तस्वीर देख पा रहे हैं? ऊपर देखिए व्हाइट पेंट नजर आ रहा है, लेयर्स ऑफ व्हाइट पेंट है, इसे देखकर तो सफेद ही रंग दिखाई देगा। अब थोड़ा सा ये नीचे देखिए, अंदर से क्या निकल रहा है? रेड स्टोन। नीचे क्या दिखाई दे रहा है? रेड स्टोन। और यही हिंदू पक्ष दावा कर रहा है कि ये रेड स्टोन था और फिर इसे इसके ऊपर कई लेयर ऑफ पेंट करके इसे इसके ओरिजिनल कैरेक्टर को छिपाने की कोशिश की गई।
एग्जैक्टली यस एग्जैक्टली बिल्कुल सही कह रही है।
एक और तस्वीर, एक और तस्वीर आपके सामने अब रखती हूं। एक एक तस्वीर आज गवाही देगी। आज मीनाक्षी नहीं बोल रही है, केवल आप विष्णु शंकर जैन को ना सुने, आप खुद देखें और खुद आकलन लगाएं। ये आपके सामने तस्वीर है। स्वास्तिक, स्वास्तिक है मंदिर का, लेकिन मंदिर में नहीं है। मुस्लिम पक्ष के मुताबिक ये मस्जिद परिसर है और मस्जिद परिसर में एक स्वास्तिक है। विष्णु जी
और देखिए जो स्वास्तिक का चिन्ह आप दिखा रही हैं, नीचे की कलाकृति भी है, नीचे की कलाकृति भी है जिसमें आप इसको पान का पत्ता भी कह सकते हैं, इसको आप बेलपत्र भी कह सकते हैं, क्योंकि अलग अलग एक ऐसे आर्किटेक्चर आपको हिंदू मंदिर में मिलते हैं।
नीचे की कलाकृति भी दिखाएं। विष्णु जी आप खुद जाएं, आप खुद दिखाएं। हम्म
साथ ही साथ जो ऊपर स्वास्तिक है, ये स्वास्तिक इतनी भारी मात्रा में वहाँ पे एनग्रेव्ड है कि इसको पेंटिंग करने के बाद भी ये कैसे भी आप इसको हटा नहीं पाए, इसको कैसे मिटाया जा सकता था, इसलिए ऐसे
तोड़ा जा सकता है, लेकिन उसके लिए पूरा पिलर आपको तोड़ना पड़ेगा।
पिलर तोड़ना पड़ा गया। इस तरह के स्वास्तिक के चिन्ह वहां पे मस्जिद के अंदर भी मिले हैं, सेंट्रल डोम के अंदर भी मिले हैं, त्रिशूल भी मिला है, त्रिशूल बना हुआ मिला है, डमरू बना हुआ मिला है, स्वास्तिक के चिन्ह मिले।
हम्म हम्म आप त्रिशूल और डमरू जो कह रहे थे ना, देखिए एक और, एक ही पिलर के ऊपर एक यहाँ पर बना हुआ है स्वस्तिक, एक यहाँ पर बना हुआ है।
जी
जरा जो डमरू और त्रिशूल की हम बात कर रहे हैं वो तस्वीरें भी जरा हम दर्शकों के सामने रखें, क्योंकि स्वास्तिक के निशान आ, कैसे कैसे किसी मस्जिद परिसर के अंदर स्वास्तिक हो सकता है? ऐसा तो नहीं है कि औरंगजेब साहब ने जब मीनार खड़ी की तो उन्होंने सोचा कि मैं सर्वधर्म सुखाए सर्वधर्म हिताय की बात करूं और फिर एक स्वास्तिक का भी यहाँ पर निशान दे दूं, तो ये तो असंभव है। लेकिन इसके बावजूद अगर मंदिर परिसर ये है जैसा कि हिंदू पक्ष दावा कर रहा है, तब तो ये बड़ी ही वाजिब सी बात है, बड़ी नॉर्मल सी बात है। स्वास्तिक तो होता ही है किसी भी मंदिर कैंपस में।
जी जी, ये भी स्वास्तिक बहुत क्लियर है।
एक और तस्वीर, यहाँ पे भी स्वास्तिक के निशान दिखाई दे रहे हैं।
हाँ, स्वास्तिक बहुत क्लियर है। उसके नीचे भी जो
कि, कितने जगह थे वैसे आपने, आप अपनी खुद की नजर के में कितने गिन पाए?
कम से कम कम से कम कुछ नहीं तो उस तथाकथित मस्जिद के अंदर कम से कम 20 से 25 जगह स्वास्तिक के चिन्ह, संस्कृत के श्लोक, हिंदू आर्किटेक्चर से भरी हुई कलाकृति, कटी हुई मूर्तियां, पिलर्स, घंटियां, देवी देवताओं को रखने के आले, गुंबद के नीचे गुंबद, पूरी वेस्टर्न वॉल अभी आप दिखाएंगे मुझे लगता है, उस चीख चीख के कह रही है कि एक हिंदू मंदिर का भग्नावशेष है और किसी भी तरह से इस्लामिक आर्किटेक्चर नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म।
और इसी चीज़ को प्रूव करने के लिए, इसी चीज़ की जांच करने के लिए एएसआई द्वारा ऑनरेबल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वाराणसी ने निर्देश पारित किए।
एक और तस्वीर आपके सामने रखते हैं और फटाफट ये तस्वीरें खुद अपने आप बताएंगी। ऐसा नहीं है कि विष्णु शंकर जैन जो है वो अंदर गए थे और स्पेशली वो ये तस्वीरें खींच कर लेकर आए हैं। ये बाकायदा जो सर्वे हुआ है उसमें ये तस्वीरें निकल कर आई है। ये ये क्या है, ये आपको क्या लगता है? हमने खुद इसको हाईलाइट कर दिया है, ग्रीन रेड हाईलाइट हमने कर दिया है। हाईलाइट करने पर आप क्या देख पाते हैं? डमरू जैसा दिखाई देता है आपको?
जी, और बिल्कुल बिल्कुल सही कह रही हैं आप।
दिखा, दिखाई देता है डमरू जैसा?
और फिर से मैं वही बात रिपीट करूंगा कि ये जो ओरिजिनल रेड सैंडस्टोन से बना हुआ कैरेक्टर है, ये आपको किसी भी इस्लामिक आर्किटेक्चर में जल्दी नहीं मिलेगा।
हम्म।
और ये जो पूरा कंस्ट्रक्शन है, ये एक हिंदू मंदिर का कंस्ट्रक्शन है जिसको छुपाने की कोशिश की जा रही है, जिसकी जांच से भागने की कोशिश की जा रही है।
ये तस्वीर ये कहाँ पे ली गई है? ये एग्जैक्टली कहाँ पर था?
ये इस तथाकथित मस्जिद जैसे ही आप घुसती हैं तो उसके राइट साइड में वहां पे जो आउटर एरिया है, बाहर से दिखने वाली तस्वीर है, और ये जो खंबे हैं ये वहां पे दिख रहे हैं।
अगर आपके पास वेस्टर्न वॉल की तस्वीर है, मैं फिर अपनी टीम से गुजारिश करूंगी तो वेस्टर्न वॉल की तस्वीर भी आप दिखाएं। तब तक एक और तस्वीर में, तस्वीर नंबर 18 जरा दर्शकों के सामने रखती हूँ। डमरू का निशान, स्वास्तिक का निशान, त्रिशूल का निशान, और अब एक और तस्वीर, ये डोम की तस्वीर है।
ये हाँ, उस सेंट्रल डोम के नीचे जो हिंदू मंदिर का कटा हुआ शिखर है, ये उसकी तस्वीर है सेंट्रल।
हम्म
और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ, तीन जो गुंबद हैं उन तीनों गुंबद के नीचे हिंदू मंदिर के कटे हुए शिखर है, सिर्फ सेंट्रल डोम के नीचे नहीं है। आप किसी भी वहां पे, हाँ, तीनों की पिक्चर ली गई है, तो तीनों की पिक्चर ली गई है।
आ, मतलब वहां की पिक्चर ली जा सकी?
और ये वाली जो पिक्चर है ये वेस्टर्न वॉल है।
ये वेस्टर्न वॉल है।
और
आ, आप खुद बताएं, मैं मैं इस तस्वीर को देखकर अगर कोई बात कहूंगी तो लोगों को हो सकता लगेगा कि भाई एंकर जजमेंट कैसे पास कर रही है, लेकिन ये तस्वीर क्या कहती है? आ, विष्णु जी, आपका दावा क्या कहता है?
देखिए, हमारा दावा ये है कि ये जो ये जो पूरी वेस्टर्न वॉल है, ये सबसे क्लिंचिंग पॉइंट है इस पूरे केस का, क्योंकि जो ये तीन गुंबद हैं आज इस वेस्टर्न वॉल के ऊपर खड़े हुए हैं, पहली बात। दूसरी बात, इस वेस्टर्न वॉल पे भारी मात्रा में आपको एक हिंदू आर्किटेक्चर की नागर शैली के से बनी हुई हिंदू मंदिर का आपको भग्नावशेष दिखेगा।
आप इधर ही आ जाइए विष्णु जी, आप ये ये बताइए, ये जब हम मंदिर के ऊपर के, हाँ ब्रैकेट,
जी, ये देखिए, ये ब्रैकेट्स हैं, हाँ ये ब्रैकेट्स हैं, ऐसी आपको कलाकृति पुरी के मंदिर में दिख सकती है, सोमनाथ मंदिर में दिख सकती है, और भी बहुत सारे मंदिर हैं जिसमें आपको इसी तरह की कलाकृति दिखेगी।
एक ही बड़े शिला को फिर उसके अंदर कार्विंग करके ये पूरी तैयार की जाती है।
हाँ, तैयार की जाती है।
मैं तो देखिए उस कैंपस में गई नहीं, आप उस कैंपस में गए हैं।
ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ये हाथी बना रहता था जिस तरह से हमारे आर्किटेक्चर में, उसको तोड़ दिया गया है। जहां जहां हिंदू आर्किटेक्चर था उसको तोड़ा गया है। और मैं इसको दोबारा रिपीट करना चाहता हूं, अभी आप जब आगे दिखाएंगी कि यही आर्किटेक्चर तथाकथित मस्जिद के अंदर है जिसको भारी मात्रा में पेंट किया गया है।
यही आर्किटेक्चर, ये जो वेस्टर्न वॉल का पूरा आर्किटेक्चर है, उसी का प्रारूप, उसी का स्वरूप आपको तथाकथित मस्जिद के सेंट्रल डोम और बाकी दोनों डोम के अंदर मिलेगा, जिसको भारी मात्रा में पेंट किया गया।
अच्छा, मुझे, मैं बड़ी लेमैन की भाषा में आपसे पूछती हूँ कि आ, अगर कोई ये कहे कि भाई हम हम हिंदुस्तान में आ गए, अब यहाँ पर हमारा राज है, यहाँ के कल्चर से हमने अडेप्ट करने की कोशिश की और अपनी मस्जिद में हमने ये कलाकृतियाँ रखी, तो आप क्या कहेंगे?
जी। जी। देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि ये एकदम इस पूरे केस की हिस्ट्री से और हिस्ट्री के भी परे है, क्योंकि आपने हिंदुस्तान में आके यहाँ की अगर कलाकृति को अडेप्ट करने की कोशिश की तो कभी भी आप इस्लामिक लॉ के खिलाफ तो नहीं जा सकते हैं। आप अब ऐसी कोई भी मुझे मस्जिद दिखाइए जो मस्जिद के अंदर स्वास्तिक हो, कटी कटी मूर्तियाँ हों, देवी देवताओं को रखने के आले बने हों, डोम्स के नीचे हिंदू मंदिर के शिखर हों, तो ये ये जो आप ये जो चीज़ें हम दिखा रहे हैं, बता रहे हैं, ये इसलिए बता रहे हैं कि यहाँ पे कोई फ्रेश कंस्ट्रक्शन नहीं किया गया, ऑलरेडी एक प्री एग्जिस्टिंग कंस्ट्रक्शन को मस्जिद के रूप में यूज किया जा रहा है। और यही बात साबित करने के लिए एएसआई की मांग की जा रही है कि इसको साबित करेंगे हम एएसआई द्वारा।
कोई अतिशयोक्ति तो नहीं होगी अगर मैं ये कहती हूँ कि ये जो सबूत दिखाई दे रहे हैं, पर मैं पहले इस तस्वीर पर बात कर लूँ फिर मैं अपने उस कमेंट पर आऊँगी।
या
ये तस्वीर आप देख रहे हैं, ये भी ऐसा लगता तो नहीं कि उर्दू है, ये तो कोई श्लोक ही लग रहा है।
यहाँ पे भी श्लोक, हाँ श्लोक है, श्लोक लग रहे हैं। और नीचे देखिए भी, यहाँ पे भी देवी देवताओं को रखने के आले बने हुए हैं। जैसे भी आप किसी मंदिर में जाएंगे तो आप देखेंगे कि इस तरह का आर्किटेक्चर आपको बहुत सारे मंदिरों में मिलेगा। मैं उदाहरण देना चाहता हूँ, आप अगर इस समय बैजनाथ धाम जाएंगे तो आपको भी वहाँ पे ऐसा ही आर्किटेक्चर मिलेगा, ऐसे ही देवी देवताओं को रखने के आले मिलेंगे।
जरा एक बार वापस यहाँ पर फोकस करें तो जरा दर्शकों को समझ में आए, ये लिपि क्या आपको उर्दू लग रही है? देखकर तो नहीं लगता। ये ये देखिए, ऐसा लगता है कि जैसे कुछ व जैसा अक्षर है, है ना?
शाह है, शाह लग रहा है, पा पा शाह वा रा ऐसे करके, हाँ
है, ये यहाँ पे ये श लग रहा है, ये ये वाला, ये इधर आपको क्ष लग रहा है, य लग रहा है, व लग रहा है, र लग रहा है। ये उर्दू नहीं लग रही है, ये कोई भी फॉरेन लैंग्वेज, मतलब इंडिया से बाहर, अब तो खैर उर्दू हमारी भाषा भी है, लेकिन फॉरेन लैंग्वेज तो कम से कम ये नहीं लग रही है। लग रहा है कि ये हिंदुस्तान की भाषा जो उस वक्त उस दौर में थी, ये वो लग रही है।
बिल्कुल जी, बिल्कुल सही कहते हैं जी।
अब मैं जो उस कमेंट की बात कर रही थी कि मुस्लिम पक्ष ये कह रहा है, क्या ये थोड़ी अतिशयोक्ति नहीं हो जाएगी कि वो, खैर मुस्लिम पक्ष तो ये कह रहा है कि ये हो ही नहीं सकता मंदिर, ये तो हमारा मस्जिद है, आप इसे हमसे हड़पने की कोशिश करें।
जी जी
जितने सबूत आज यहाँ gyanvapi से मिल रहे हैं, ये तो राम मंदिर के सबूतों से भी कहीं ज्यादा हैं।
ज़्यादा हैं, बिल्कुल सही कह रही हैं आप। और देखिए मैं यहाँ पे क्या बात कर रहा हूँ, मैं एक बहुत लॉजिकल सी बात करता हूँ।
एक मिनट के लिए भूल भूल जाइए कि मैं एक पक्ष को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। मैं सिर्फ एक बात कह रहा हूँ कि आज हम मानते हैं कि एक हिंदू मंदिर का प्रांगण है, यहाँ पे देवी देवताओं को रखने के आले बने हुए हैं, यहाँ पे ये जो पूरा कंस्ट्रक्शन है ये औरंगजेब से पहले का कंस्ट्रक्शन है। तो अब मेरे कहने से तो नहीं हो जाएगा, या आज सारे लोग इसके लिए कोई वोट या जनमत संग्रह तो नहीं हो सकता है, इसके लिए कोई ओरल गवाही नहीं हो सकती, इसको कैसे साबित किया जा सकता है? सिर्फ और सिर्फ एक्सपर्ट बॉडी के हिसाब से साबित किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी को प्रूव करना हो कि उसका डीएनए या दूसरे आदमी का डीएनए सेम है कि अलग है, तो आप डीएनए जांच कराएंगे। अगर कोई डॉक्यूमेंट में कोई सिग्नेचर फोर्ज्ड है कि नहीं है, तो उसके लिए आप हैंड राइटिंग एक्सपर्ट का टेस्ट कराएंगे। और भी ऐसे बहुत सारी जांच होती है। उसी तरह से इस तरह के नेचर ऑफ केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने भी राम मंदिर के केस में कहा है पैरा 661.1 में कि एएसआई ही एक्सपर्ट बॉडी है, इसीलिए हम एएसआई जांच की मांग कर रहे हैं कि एएसआई की जब जांच होगी तो एएसआई सही ओपिनियन दे पाएगी। और इस समय हम ये कैसे मान लें, मैं ये कैसे मान लूं कि एएसआई हमारे पक्ष में देगी, जो भी सच्चाई होगी एएसआई वो ओपिनियन देगी।
नहीं, लेकिन प्रॉब्लम ये है ना, नहीं नहीं, मैं मैं आपको बताती हूँ मुस्लिम पक्ष की चिंता क्या है, क्योंकि हमारी तो दोनों पक्ष से बात हो रही है, आपकी भी खैर जो कोर्ट में होता है उसके इतर भी आपकी चर्चा हो रही होगी, लेकिन मुस्लिम पक्ष को सबसे बड़ा डर ये है कि अगर ये साबित हो जाता है, अगर ये साबित हो जाता है, बहुत हाइपोथेटिकल है, लेकिन अगर ये साबित हो जाता है कि ये मंदिर ही है, तो आपकी अगली रणनीति ये होगी कि आप यहाँ से मस्जिद परिसर को गिराएं, यहाँ पर नमाज बंद करवाएं और फिर यहाँ पर एक मंदिर का निर्माण हो।
जी
उनकी सबसे बड़ी टेंशन इस बात की, आपने असदुद्दीन ओवैसी को तो सुना ही होगा कई मर्तबा।
देखिए, हम ये कहना चाहते हैं, पहली बात तो आप अगर इस मस्जिद, इस तथाकथित हिंदू मंदिर के परिसर को मस्जिद के रूप में यूज़ कर रहे हैं तो वो इस्लामिक लॉ का भी वायलेशन है, और दूसरी बात आप हिंदू लॉ को भी वायलेट कर रहे हैं। जो हमारा सनातन शास्त्रित, जो हमारा सनातन शास्त्रिक नियम है वो यही है कि अगर एक बार किसी जगह देवता की स्थापना हो जाती है तो वो समय के अंत तक देवता की रहती है। इसीलिए भले ही आप हमारी मूर्तियों को तोड़ दें पर वहाँ पे वापस रेस्टोरेशन का काम हो सकता है। अगर ऐसा लॉजिक नहीं होता तो क्यों सोमनाथ मंदिर को इतनी बार तोड़ने के बाद भी वहाँ पे रेस्टोरेशन का काम किया जाता और आज सोमनाथ मंदिर को रेस्टोर करके हम वहाँ पे पूजा कर रहे हैं। पॉइंट इन इशू ये है कि अगर आप किसी जगह इलीगल नमाज पढ़ रहे हैं तो आपको इसको मानना चाहिए, इसको एक्सेप्ट करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। पर अगर आप उसमें जिद में पड़े रहे कि नहीं ये हमारी मस्जिद है, तो मुझे लगता है इस केस में ये प्रूफ करना उनके लिए बड़ा मुश्किल होगा।
हम्म
और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह, मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, एक्सपर्ट की भी जो ओपिनियन आएगी वो भी कोई फाइनल वर्डिक्ट नहीं है, उनको फिर से उसको क्रॉस एग्जामिन करने का मौका मिलेगा, फिर से उसको अपने एक्सपर्ट्स को लाने का मौका मिलेगा।
जी। बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं, इसलिए हम ये कह रहे हैं ना कि आप ये मत सोचें कि मैंने जो तस्वीरें दिखाई ये विष्णु शंकर जैन का ओपिनियन है या ये हमारा ओपिनियन है।
तो
ये वो तस्वीरें हैं जो सर्वे में सामने आई हैं और एक एक तस्वीर हमने आपके सामने रख दी है। आप खुद इन तस्वीरों का आकलन करें और सोचें कि सही क्या है, गलत क्या है। कोर्ट तो खैर तय करेगा ही, सर्वे तो होगा ही, लेकिन पब्लिक डोमेन में जनता के सामने ये तस्वीरें हमने रख दी हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।